हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही शानदार रिपोर्ट के बारे में, ठीक है। और ये रिपोर्ट किससे रिलेटेड है? तो ये जो F I S D S आप सभी लोगों को पता है, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, ठीक है। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर मतलब जिनके पास लोगों का बहुत सारा पैसा देखने को मिल जाता है, ठीक है, करोड़ों लाखों अरबों खरबों रुपए होते हैं, और ये जब भी बाय करते हैं या फिर सेल करते हैं तो उस पर्टिकुलर शेयर में हम लोगों को बड़े बड़े कैंडल स्टिक बनते हुए देखने को मिल जाते हैं। सो जैसे कि आपको पता है, हमारे देश में ही जो इंस्टीट्यूशन है उनको डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर कहते हैं, और जो हमारे देश के नहीं है उनको हम लोग फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर यहाँ पे कह देते हैं। तो इसमें F I S F P S भी हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। सो अगर देखा गया दोस्तों तो आप सभी लोगों को पता है कि लगातार यहाँ पे एफ I S की ओर से जो विदेशी इन्वेस्टर है उनके ओर से हम लोग को लगातार बिकवाली देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड वहीं पे डी I S की अगर हम लोग बात करें तो उनकी ओर से लगातार बाइंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। बट इसका अर्थ ये नहीं कि एफ I S की अगर हम लोग बात करें वो सिर्फ माल बेचते ही है करके, वो माल खरीदते भी है, ठीक है। सो डेफिनेटली इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की अगर हम लोग बात करें तो वह कौन से सेक्टर में वो सबसे ज़्यादा बाइंग करते हुए हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, एंड कुछ स्टॉक्स को भी हम लोग स्टडी करने की कोशिश यहाँ पे ज़रूर करने वाले हैं। सो ज़रूर आप क्या कर सकते हो, ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ उस हिसाब से आप फर्दर इनको स्टडी कर सकते हो। ऑब्वियसली कोई रिकमेंडेशन तो होता नहीं है। एंड ये जो रिपोर्टिंग है वो किन के ओर से हम लोग को देखने को मिल चुकी है, एन एस डी एल की ओर से, ठीक है। इन्हीं के पास तो डेटा होता है कि कौन खरीद रहा है कौन बेच रहा है करके, ठीक है। तो उस हिसाब से हम लोग इनको स्टडी करने की कोशिश करेंगे। So let start with the first sector, जहाँ पे एफ I S सबसे ज़्यादा पैसा लगाते हुए देखने को मिले, लगभग 8000 करोड़ के आसपास का माल उन्होंने यहाँ पे खरीदा है। सो, वो कौन सा सेक्टर है दोस्तों, तो उस सेक्टर का नाम है टेलीकॉम। सो टेलीकॉम सेक्टर की बात करें तो इसमें भी अलग-अलग टाइप की चीज़ें देखने को मिल जाती है, जैसे कि फाइव जी भी हो जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी हो जाता है, ठीक है, अलग-अलग टाइप के हार्डवेयर सॉफ्टवेयर सब कुछ यहाँ पे हो जाता है। तो टेलीकॉम सेक्टर देखा गया तो एफ I S का सबसे पसंदीदा सेक्टर फिलहाल तो करंट लेवल पे जो भी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है, ठीक है, उसके हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि ये चीज़ें बदलती रहती है। तो टेलीकॉम में अगर देखा गया तो कहाँ कहाँ पे उनकी बाइंग हम लोग को देखने को मिल रही है, कौन से स्टॉक में, तो आप चाहो तो इनको स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ ये कोई रिकमेंडेशन वाली बातें नहीं होती है, स्टडी करने के हिसाब से मैं आपको ये चीज़ें बताता हूँ, जैसे कि भारती एयरटेल। सो एयरटेल तो आपको पता है टेलीकॉम से रिलेटेड है, ठीक है। सो एयरटेल की बात करेंगे तो आप देख सकते हो कि एफ I S का जो स्टेक है हम लोगों को यहाँ पे लगातार बढ़ते हुए देखने को मिला। एटलीस्ट इस वक्त की बात करें तो लास्ट टाइम कितना था, 22.69 एंड दिस टाइम 24.35। तो दिखने के लिए ऐसा लगता है कि बस एक डेढ़ परसेंट दो परसेंट, अरे भाई अरबों खरबों का माल उठाया जाता है, ठीक है, काफ़ी करोड़ों की बात यहाँ पे चलती रहती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें एक और टेलीकॉम में जो शेयर है जो कि वापस कमबैक करने की कोशिश कर रहा है वोडाफोन आइडिया, तो वहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो एफ एस की ओर से हम लोग को बड़ी बाइंग होती हुई देखने को मिल चुकी है। ये जो अभी फंड रेजिंग जैसी चीज़ें हम लोग को देखने को मिली थी, तो इस चीज़ के चलते ये तो हम लोग को स्टेक बढ़ते हुए देखने को मिलने वाला था because promoter का स्टेक यहाँ पे कम यहाँ पे होने वाला था। एंड यहाँ पे F I S D S and public government and public इन सबको स्टेक देने की कोशिश थोड़ा थोड़ा यहाँ पे करते रहते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो रेलटेल रेलटेल अगर देखा गया, खास करके इनका जो बिजनेस है वो रेलवे से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिल जाता है, बट ये भी अल्टीमेटली नेटवर्क सेगमेंट में ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो रेलटेल की भी अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे स्टेक थोड़ा बहुत हम लोग को एफ I S का बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब टेलीकॉम में जो भी बातें यहाँ पे हम लोग को होते हुए देखने को मिली, इनमें कंपनियां देखने को यहाँ पे मिल रही है। तेजस नेटवर्क ने तो एकदम धूम ही मचा के यहाँ पे रखी हुई है। इस वक्त कंपनी के नंबर भी ज़बरदस्त देखने को मिल चुके हैं। कंपनी टर्न अराउंड हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। मतलब कंपनी पहले जो लगातार लॉस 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 दिखाया करती थी, अभी कंपनी प्रॉफिटेबल होते हुए देखने को मिली है। बट ध्यान रखना पड़ेगा because BSNL के चलते या हम लोग का इनका प्रॉफिट बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, आप ऐसा भी कह सकते हो। जहाँ पे FIIs की भी थोड़ी बहुत बाइंग हम लोग को 11.26 से 11.33 तक बढ़ते हुए देखने को मिल चुकी है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ऑन मोबाइल ग्लोबल जैसी कंपनीज को भी आप अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। यहाँ पर भी आप देख सकते हो हाफ परसेंट से लगभग लगभग सवा परसेंट के करीब हम लोग को एफ I S का स्टेक बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ये काफ़ी रिस्की कंपनियाँ होती है जहाँ पे आप देख सकते हैं प्रमोटर एंड पब्लिक ही आप लोगों को देखने को मिल जाती है, इंस्टीट्यूशन ज़्यादा नजर नहीं आते, बट फिर भी फॉर्मेलिटी के हिसाब से ये सारी चीज़ें मैं आपको स्टडी करने के लिए यहाँ पे दे रहा हूँ। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों second sector, so second sector की बात करें तो यहाँ पे लगभग आप कह सकते हो चार हज़ार करोड़ के आसपास की हम लोग को बाइंग होते हुए देखने को मिल रही है। और अप्रॉक्सीमेटली मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ चार हज़ार, चार हज़ार दो सौ, तीन सौ ऐसा रहता है। सो कौन सा सेक्टर है दोस्तों, तो वो है पावर सेक्टर। पावर सेक्टर में देखा गया तो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के रडार पे देखने को मिल रहा है, लगातार बाइंग होते हुए देखने को मिल रही है। तो टोरेंट पावर की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये भी एक कमाल की कंपनी है। टोरेंट ग्रुप काफ़ी बड़ा ग्रुप है यहाँ पे। एंड इधर भी अगर आप चेक करोगे पाँच पाँच साल में कमाल का परफॉर्मेंस इन्होंने दिखा है। जितने भी पावर वाली कंपनियां हैं सब कुछ यहाँ पे बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिले। तो टावर टोरेंट की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे भी हम लोग को एफ I S का स्टेक बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। आप चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो। आइनॉक्स विंड एनर्जी की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये भी पावर सेगमेंट में आते हुए देखने को मिल जाती है। सो इस कंपनी में भी अगर हम लोग देखेंगे तो एफ I S का स्टेक हम लोग को धीमे धीमे करके बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो आप चाहो तो इसको भी ज़रूर अपने रडार के ऊपर रख सकते हैं। पिछले टाइम तो केवल साढ़े तीन था, फिर नौ परसेंट, साढ़े नौ परसेंट एंड लगभग अभी आप अगर आप देखोगे मतलब उसी रेंज में हम लोग को देखने को मिल रहा है, तीन परसेंट से नौ नौ परसेंट के रेंज में देखने को मिल रहा है। जे एस डब्ल्यू एनर्जी की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये भी कंपनी ज़रूर आप चाहो तो अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। ये भी कमाल का परफॉर्मेंस दिखा रही है। जे एस डब्ल्यू ग्रुप से बिलोंग करती है तो एक अच्छी बात देखने को मिल जाती है। Eight point three seven percent से thirteen point three four percent तक का स्टेक हम लोग को यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो अगर आप देखोगे तो प्रमोटर ने अपना स्टेक यहाँ पे बेचा है, बट खरीदने वाला कौन है? एफ I S ने अपना माल आ, मतलब बढ़ाया है। Then D I S भी देखोगे तो नाइन पॉइंट टू नाइन से nine point three one and अगर हम लोग पब्लिक की बात करें तो कितना है, एट पॉइंट फोर फाइव से पब्लिक का भी कम हुआ है। मतलब जो भी माल यहाँ पे शिफ्ट हुआ है दोनों पी के ओर से, प्रमोटर हो या फिर पब्लिक हो, किधर गया है, इंस्टीट्यूशंस की ओर से हम लोगों को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, जो कि बहुत ही अच्छी बात देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो इस हिसाब से आप जे एस डब्ल्यू एनर्जी को भी स्टडी कर सकते हो। अदानी ग्रीन एनर्जी में भी अगर देखा गया तो स्टेक हम लोग को थोड़ा बहुत बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। 18.03 से 18.15% तक हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब बताने का मकसद क्या है कि पावर सेगमेंट में जो बाइंग होते हुए देखने को मिल रही है, तो इन कंपनीज को आप अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। रिलायंस पावर जैसे पेनी स्टॉक भी आप चाहो तो कह सकते हो यहाँ पे, क्योंकि स्टॉक तो लेफ्ट टू राइट आप देख सकते हो एकदम पूरा धाराशायी यहाँ पे हो चुका है। बट इंस्टीट्यूशंस की बात मैं आपको बताना चाहूँगा भाई, ये कोई एकदम ही ऐसा नहीं होता है कि लॉन्ग टर्म मतलब बोलते हैं ना कि एकदम लंबी पारी खेलते हैं, वो जो इन्वेस्टर होते हैं वो एफडीआई होते हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर्स, ठीक है, वो एकदम बड़ा बड़ा स्टेक खरीद कर खेलते हैं। ये इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो ये आते जाते रहते हैं, FIIs की बात करें, DIIs की बात करें, अभी आएंगे अभी जाएंगे, आएंगे जाएंगे, तो ये पैसा यहाँ पे कमाते रहते हैं। तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। तो रिलायंस पावर जैसी कंपनी, आर पावर जैसी कंपनी जो कि वेल्थ डिस्ट्रक्शन साबित यहाँ पे हो चुकी है, ठीक है, बट यहाँ पर भी अगर हम देखेंगे तो FIIs का स्टेक हम लोग को ज़बरदस्त तरीके से बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, सवा आठ परसेंट से तेरह परसेंट तक बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो डेफिनेटली यहाँ पे आप चाहो तो इसको भी स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग तीसरे सेक्टर की अगर हम लोग बात करेंगे तो वो कौन सा सेक्टर है दोस्तों, तो उस सेक्टर का नाम है capital goods. Yes, capital goods की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, काफ़ी लोग पूछते भी है कि कैपिटल गुड्स मतलब एग्जैक्टली ये सेक्टर क्या होता है, तो इसका डेफिनेशन है आप लोगों को आराम से ये सारी चीज़ें बता देगा, तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हैं, physical asset that a company uses in the production process to manufacture product and services that customer और कंज्यूमर will later use. मतलब जो भी चीज़ें फिनिश गुड्स बन जाती है, ठीक है, डायरेक्टली कोई भी बिल्डिंग खड़ी नहीं होती है, कोई भी फैक्ट्री खड़ी नहीं होती है, ठीक है, उस चीज़ के लिए खड़ा करने के लिए बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है, मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है, हेवी इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल किया जाता है, उसी को हम लोग कैपिटल गुड्स यहाँ पे कहते हैं। तो ये चीज़ें हम लोग को अच्छी तरीके से पता है यहाँ पे होनी चाहिए। इसमें अलग-अलग टूल्स आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, मशीनरीज देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। ये बेस्ट एग्जांपल रहते हैं कैपिटल गुड्स के। सो कैपिटल गुड्स भी अगर देखा गया तो एक तीसरा सेगमेंट है जहाँ पे ज़बरदस्त तरीके से इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहा है, like Siemens limited. So Siemens तो मतलब एकदम ही शानदार कंपनी आप सभी लोगों को पता है, मैंने काफ़ी बार इसको बताया, सवा दो लाख करोड़ का market cap, seventy five percent promoter बाकी पब्लिक के पास है। एंड उसमें भी अगर हम देखेंगे FIIs के पास आठ परसेंट, DIIs के पास साढ़े सात परसेंट। सो आप चेक कर सकते हैं FIIs ने यहाँ पे अपनी हिस्सेदारी सीमेंस लिमिटेड में और भी यहाँ पे बढ़ा दी है। Then अगर हम लोग बात करेंगे एक और धाकड़ कंपनी एबीबी इंडिया, आप सभी लोगों को पता ही है, TATA POWER के साथ जैसे मैंने आपको बताया एबीबी इंडिया को भी आप हमेशा स्टडी करने के लिए रडार के ऊपर रख सकते हो। ये कंपनी मतलब सिर्फ इंडिया में नहीं वर्ल्ड वाइड काम करती है। ऑब्वियसली एबीबी ये विदेशी कंपनी जिसकी सब्सिडरी एबीबी इंडिया हमारे देश में भी काम करती है, ज़बरदस्त टक्कर दे रही है TATA POWER को। किस चीज़ के चलते? इलेक्ट्रिक व्हीकल के जो चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जो बिल्ड किया जाता है, मतलब जो गाड़ी हम लोगों को चार्ज होते हुए देखने को मिलती है ना, उससे रिलेटेड येस जो चार्जिंग स्टेशन है, ये कंपनी अभी सेटअप ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे करती है। एंड एबीबी इंडिया भी अगर आप देखोगे एकदम कमाल का परफॉर्मेंस है पाँच पाँच साल में, ये जितने भी कंपनियाँ हैं ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रही है। एंड यहाँ पर भी अगर आप देखोगे ten point seventy टू से 11.89% तक FIIs का होल्डिंग बढ़ते हुए देखने को मिला। प्रमोटर के पास 75, 75 है, अभी तक उन्होंने कोई भी छेड़छाड़ी नहीं की है। नेक्स्ट बात करेंगे थर्मैक्स। थर्मैक्स लिमिटेड की भी अगर हम लोग बात करेंगे, आप चाहो तो इसको भी थोड़ा बहुत स्टडी यहाँ पे कर सकते हो, जहाँ पे FIIs ने 12% से अपनी होल्डिंग 12.24% तक यहाँ पे बढ़ा दी है। सो बेसिकली अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो बताने का मकसद क्या ये जो तीन सेगमेंट हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पे FIIs क्या कर रहे हैं, FIIs FPIs की बात करें तो लगातार वो बिकवाली तो कर रहे हैं एक साइड पे, बट इन सेगमेंट में भी उनकी लगातार हम लोग को बाइंग होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इससे रिलेटेड जो स्टॉक्स मैंने आप लोगों को दिए थे, आप जरूर इनको चाहो तो स्टडी कर लेना, ठीक है। कोई रिकमेंडेशन यहाँ पे होता नहीं है और ये सेगमेंट वाइज मैंने बातें यहाँ पे बताई है। अगर आपको एक अलग वीडियो चाहिए, अब अलग वीडियो क्या रहेगा कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की अगर हम लोग बात करें, F I S, F P S की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा खरीदारी कौन से शेयर्स में कर रहे हैं, ठीक है, इससे रिलेटेड अगर आप लोगों को वीडियो चाहिए तो जस्ट कमेंट सेक्शन में येस करके बोल देना, ठीक है। उसके ऊपर भी मैं एक अलग से वीडियो यहाँ पे बना दूंगा। उसके लिए भी मार्केट कैप के हिसाब से हम लोग चीज़ों को देखेंगे कि large cap, mid cap, small cap में कहाँ कहाँ पे वो पैसा लगा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि लिस्ट काफ़ी बड़ी रहेगी, क्योंकि वो एंट्री एग्जिट करते रहते हैं। तो उसके ऊपर भी वीडियो चाहिए तो जस्ट येस बोल देना कमेंट सेक्शन में। इसको भी यहाँ पे आने वाले दिनों में हम लोग जरूर स्टडी करने की कोशिश करेंगे। सो आशा करता हूँ इस वीडियो से कुछ सीखने को मिलेगा, तो आप चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।